जीवन के कुछ ऐसे कटु सत्य होते हैं, या तो वो हमें मालूम नहीं होते हैं और कई बार मालूम होते हुए भी हम उनको स्वीकार नहीं करते हैं। पता नहीं कहाँ कुछ हिचकिचाहट सी होती है, क्योंकि हमें लगता है कि नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि हम अपने आप को समझा रहे होते हैं, अपने को सांत्वना दे रहे होते हैं कि कोई हमारे बारे में इतना बुरा नहीं सोच सकता या हमारे साथ ऐसा तो बुरा हो ही नहीं सकता। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो इसी टॉपिक पर आधारित है कि जीवन के कुछ ऐसे कटु सत्य हैं जिनको अगर हम स्वीकार लेते हैं अपने जीवन में, सो वाकई हमारा जीवन ग्रोथ और सक्सेस तो पाएगा ही पाएगा, द सेम वे हम अपने जीवन को खुशहाल भी बना पाएंगे। तो सबसे पहला कटु सत्य मैं आपको बताने जा रही हूँ कि हमें अपने आप में एक खुशफहमी सी होती है कि हम बहुत इंपॉर्टेंट है, अपने आप में ये चीज़ होनी भी चाहिए, बट होता क्या है कि दूसरों की नज़र में, चाहे वो हमारे अपने हों, चाहे रिश्तेदार हों, चाहे जानने वाले हों, उनकी नज़र में हम इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। सामने वाले हो सकता है कि हमें जब मिल रहे हों तो वो अनड्यू इंपॉर्टेंस दे रहे हों, बट इतने इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। बात का दुख हमें तब ज़्यादा लगता है जब हमारी किसी बात का लिहाज नहीं करा जाता है या जानते बूझते हमारा अपमान कर दिया जाता है। सो अपने आप को इस खुशफहमी से निकालिए कि आप सबके लिए इंपॉर्टेंट हैं, आप सिर्फ इंपॉर्टेंट हैं अपने लिए। उसी के साथ साथ फ्रेंड, जो दूसरी चीज़ मायने रख रही है कि आपके जो अपने भी हैं वो ये तो ज़रूर चाहते हैं कि आप ग्रो करो, क्योंकि वो आपके अपने हैं, लेकिन कहीं ना कहीं जो एक साइकोलॉजी होती है, कहीं ना कहीं जो एक मानसिक धारणा होती है, वो ये होती है कि भाई ये ग्रो करे, ये अच्छे से राइज करे और खुश भी रहें, बट हमसे ज़्यादा नहीं। ये पता नहीं क्यों लोगों में इस तरीके की प्रवृत्ति आती है। वो सामने कह सकते हैं, दूसरों से कह सकते हैं, बट दिल ही दिल कहीं ना कहीं ये चीज़ होती है, भाई राइज करो बट हमसे ज़्यादा नहीं। फ्रेंड्स, दूसरों की इस बात का रादर देन बुरा मानने के कि भाई इनकी सोच किस तरीके की है, आप इस सत्य को ही स्वीकार लीजिए और इसी सत्य के साथ आप उनको भी स्वीकार लीजिए और अपने आप को आगे बढ़ा लीजिए। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स, जो तीसरा कटु सत्य है कि लोग हमारे बारे में अलग-अलग धारणा रखते हैं, कुछ अच्छी होती हैं, कुछ खराब होती हैं, और उन धारणाओं को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। कई बार सिर्फ और सिर्फ हम अपने आप में दुखी होते हैं कि बताओ हम तो ऐसे हैं भी नहीं और ये हमारे बारे में कैसा सोचते हैं। तो फ्रेंड्स, इस कटु सत्य को स्वीकारते हुए अपने दिमाग में केवल और केवल यही थॉट लाइएगा, ये उनकी सोच है, ये उनकी धारणा है, ये मेरी लाइफ डिसाइड नहीं करेंगे और ना ही ये सत्य को बदल सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आपके दिमाग में ये कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है सो आप परेशान होने वाले बिल्कुल नहीं। उसी के साथ साथ फ्रेंड्स, इस कटु सत्य को तो बिल्कुल अपने दिमाग में बसा लीजिएगा कि कई बार क्या होता है कि कुछ इल्ज़ाम हमारे सर पे बेबुनियाद लगाए जाते हैं, यानी कि हमारा कोई लेना देना नहीं होता और वो जो इल्ज़ाम होते हैं वो हमारे सर माथे चढ़े होते हैं, जिनकी सफाई हम देते देते थक जाते हैं, जिन्होंने लगाए होते हैं उनको और दूसरों को भी, बट कोई भी मानने को तैयार नहीं होता है। सो फ्रेंड्स, जिसको जो इल्ज़ाम लगाना है, जिसको जो बोलना है उसको बोल लेने दीजिए, उसमें माथा पच्ची मत करिएगा और अपने आप को परेशान मत करिएगा, क्योंकि टाइम टू टाइम जब आप काम करते हैं, जब आप कुछ अच्छा करते हैं, जब आप कुछ भी आगे बढ़ते हैं, तो लोगों के इस तरीके के बेबुनियाद इल्ज़ाम आपके सर माथे चढ़ते ही हैं। तो इस कटु सत्य को स्वीकारते हुए अपनी लाइफ में फिर आगे बढ़ जाइएगा। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स नेक्स्ट कटु सत्य है, हम सबका मन करता है कि लाइफ में एट ए टाइम बहुत सारी चीज़ें मिल जाएं, लेकिन होता क्या है कि कई बार हम ऐसे दोराहे पे खड़े होते हैं कि हमारे पास केवल एक चॉइस होती है। यानी कि कई बार क्या होता है कि हमें कोई दो लोग पसंद होते हैं और इन दोनों लोगों के साथ हमारा अटैचमेंट रहे या दोनों लोग हमारी लाइफ में रहे, बट हकीकत क्या होती है, किसी एक का हमें चुनाव करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स इस कटु सत्य को भी स्वीकारते हुए अपने बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करते हुए अपनी चॉइस को परफेक्ट रखिएगा। और जो इंसान इसमें मेस करता है, यानी कि दोनों लोगों को एक साथ रखता है, उसका जीवन बर्बाद हो जाता है। इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाना चाहूँगी कि मेरी एक सब्सक्राइबर का मेरे पास फ़ोन आया कि मैम मेरी लाइफ ना हेल हो चुकी है, क्योंकि मेरे हस्बैंड ने मुझसे शादी करी क्योंकि उनके माता पिता को मैं पसंद थी, लेकिन उनकी जो गर्लफ्रेंड, अच्छा आप इसमें थोड़ा सा गौर फरमाइएगा, उनकी जो अपनी ये शादी हुई थी, जिन पत्नी का मेरे पास फ़ोन आया था वो लव मैरिज थी। द सेम वे उनका जो अफेयर था वो किसी और लड़की से भी चल रहा था और उन्होंने अपनी वाइफ से साफ साफ कह दिया था कि तुम मेरे साथ रह रही हो या तुम मेरी वाइफ इस वजह से हो क्योंकि तुम मेरे पेरेंट्स को पसंद हो, लेकिन वो मेरे साथ इस वजह से रहेगी क्योंकि वो मुझे पसंद है। फ्रेंड्स इस तरीके की जो लाइफ में जंजाल आप खुद पैदा कर रहे होते हैं, आप ये बताइए कि यहाँ पे तो वाइफ थोड़ी सी सीधी सादी है, वो अपने प्यार की कहीं ना कहीं लाज रख रही है, आप अपने आप में क्या हैं, आप इतने कंफ्यूज क्यों हैं कि एक साथ दोनों रास्तों पे नहीं चला जा सकता। तो इस तरीके से कंफ्यूज होने से अच्छा है इस सत्य को स्वीकार लें कि आपके पास केवल एक चॉइस होती है। इसी के साथ साथ फ्रेंड्स हमारे आसपास ऐसे लोग भी होते हैं जिनके पास हमसे बेहतर होता है और कई बार ऐसे लोग भी होते हैं जिनके पास हमसे थोड़ा सा कमतर होता है। सो फ्रेंड्स ये लाइफ है, हर एक की अपनी जर्नी है, हर एक के अपने पड़ाव है। उनसे कंपेयर करने के बजाय कि उनके पास हमसे ज़्यादा है या उनकी लाइफ हमसे बेहतर है और इसमें कुढ़ने के बजाय फ्रेंड्स इस कटु सत्य को भी स्वीकार कर लीजिएगा कि हर इंसान अलग है, उसके एफर्ट्स अलग है, उसका कार्य करने का तरीका अलग है, उसका सोचने का तरीका अलग है। जो चीजें उसकी किस्मत में लिखी, उसके भाग्य में लिखी है, भाई उसको मिलने दे, भगवान उसको खूब दे और मुझे भी दे। कि अगर आप किसी से कुछ सीख सकते हैं बहुत अच्छी बात है, खामखा अपने दिल को दुखाइएगा मत। Last but not the least, ये मानव मन है, ये मानव दिल है। कई बार टाइम टू टाइम हमारे दिल में, हमारे मन में अलग-अलग तरीके की इनसिक्योरिटीज आती ही आती हैं। यानी कि हमें अगर भरपूर भी मिला होता है तब भी हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं एक असुरक्षा आती है कि भाई कभी ये छिन ना जाए या कभी कुछ गड़बड़ ना हो जाए। इस सत्य को स्वीकारते हुए कि भाई मैं नेगेटिव नहीं हूँ और ना मेरी ऐसी धारणा है, बट ऐसी एक सोच आई है तो उसको मुझे किस तरीके से काट करनी है, यानी कि उसको मुझे पॉजिटिविटी से भरना है कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं होगा और अगर ऐसा कभी कुछ होता भी है मैं चीज़ों को सही करने के लिए पूरे तरीके से रेडी हूँ। फ्रेंड्स, इन कटु सत्य को तो नकारा नहीं जा सकता है, सो बजाय नकारने के उनको समझ लीजिए। और हाँ, इस वीडियो को देखने के साथ ही साथ आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि उनसे कैसे निपटना है। सो होप आपको पूरा का पूरा वीडियो पसंद आया होगा। सो उसको लाइक करना मत भूलिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा और कौन सा कटु सत्य आप पहले से स्वीकार करे बैठे हैं। सो ऐसे ही लाइफ लेसन्स जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा and thanks a lot for giving me this much time.